Hello friends, welcome to Veena Agarwal kitchen. आज हम बनाएँगे सेवन प्लस मंथ बच्चों के लिए एक बोरिंग लेकिन बहुत ही हेल्दी इंग्रेडिएंट से बहुत ही आसान, टेस्टी और हेअल्थी रेसिपी। इसका यूनिक टेस्ट और क्रीमी टेक्सचर बच्चों को बहुत ही पसंद आता है। साथ ही साथ यह काफ़ी फिलिंग भी होती है जो बच्चों को लंबे समय तक फुल रखती है। इसे आप बच्चों को ब्रेकफास्ट, लंच या डिनर कभी भी दे सकते हैं। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए एक कुकर को गर्म कर लिया है। इसमें आधा चम्मच के करीब घी ऐड करेंगे। जैसे ही घी गर्म हो जाएगा, इसमें बहुत थोड़ा सा जीरा ऐड करेंगे। जैसे ही जीरा चटक जाएगा, इसमें बहुत थोड़ी सी हींग ऐड करेंगे। हींग और जीरा ऐड करने से बच्चों का डाइजेशन अच्छा रहता है और गैस की प्रॉब्लम भी नहीं होती है। अब एक लौकी या बोतल गार्ड लेंगे। लौकी ताज़ा और कच्ची हो, पकी ना हो। अब इसका छिलका निकाल देंगे और इसको छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। इस कटी हुई लौकी को कुकर में ऐड कर देंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको चलाते हुए एक मिनट के लिए पकाएँगे। जब लौकी थोड़ी सी भुन जाएगी, इसमें एक बड़ी चम्मच के करीब मूंग की दाल को अच्छे से धोकर ऐड करेंगे। इसको लौकी के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे। अब इसमें एक बड़ा चम्मच के करीब चावल को अच्छे से धोकर ऐड करेंगे। आधा ग्लास के करीब पानी ऐड करेंगे। बहुत थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे। अगर बच्चा टेन मंथ से छोटा है तो नमक अवॉइड करें। बहुत थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। आखिर में इसमें काजू ऐड करेंगे, जिससे ये बहुत क्रीमी हो जाता है। अगर आप काजू नहीं डालना चाहते हैं तो इसकी जगह पर थोड़ा सा कच्चा आलू भी ऐड कर सकते हैं। अब इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर तीन से चार सीटी आने तक पकाएँगे। कुकर में चार सीटी आ चुकी हैं, इसका प्रेशर रिलीज़ कर देंगे और चेक कर लेंगे कि यह अच्छे से पक गया है या नहीं और आसानी से मैश हो रहा है या नहीं। अगर आसानी से मैश हो रहा है तो इसको एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र कर देंगे और बहुत थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको ग्राइंड कर लेंगे। जब ये ग्राइंड हो जाएगा तो आपको कुछ इस तरीके का दिखेगा जो न केवल दिखने में बहुत ज़्यादा अच्छा है बल्कि इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है और साथ ही साथ हेल्दी तो है ही, जो आपके बच्चे को बहुत पसंद आएगा।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को भी प्रेस करिए जिससे कि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहें।